नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर लिपिका मेहता है। आज हम pregnancy double marker test के बारे में बात करेंगे। Pregnancy double marker test जो होता है, ये दो चीज़ों को जानने के काम आता है। सबसे पहले इस, ये दो चीज़ें टेस्ट करता है। सबसे पहली चीज़ बीटा एचसीजी, यह एक हार्मोन होता है, ये pregnancy के दौरान बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन होता है। दूसरा, यह एक और चीज़ नापता है, that is P A double P A. यह एक ऐसा प्रोटीन है, यह जो, ये प्रोटीन हमारे शरीर में हमारा जो बच्चा ग्रोथ कर रहा है, बच्चे की ग्रोथ करने में यह प्रोटीन हेल्प करता है। यह दो इंडिकेशन से हमें पता लगता है कि डबल मार्कर जो टेस्ट है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। जो double marker test है, क्या वो कराना चाहिए और वो कब कराना चाहिए? देखिए, डबल मार्कर जो टेस्ट है वो हमें फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, मतलब जैसे ही आपका यूएसजी होता है ना, फर्स्ट यूएसजी होता है, उसके बाद आपकी गायनेक आपको बोल देती है कि आप यह टेस्ट करा लें। देखिए, जल्दी से जल्दी कराया जाता है ताकि हमें पहले ही पता लग जाए कि हमें ये pregnancy कंटिन्यू करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। अगर मान लीजिए आपको, आपके बच्चे को कुछ भी बर्थ डिफेक्ट्स हो जाएं, मान लो किस बच्चा अच्छे से समझ बोल ना पाए, या फिर उसको कुछ डेवलपमेंट में मान लो उसको हार्ट का कोई डिफेक्ट हो, या फिर उस बच्चे को दिमागी कोई बहुत बड़ी बीमारी हो, उससे बेहतर क्या है कि पहले ही जांच करा ली जाए कि यह टेस्ट पॉजिटिव है, नेगेटिव है या इंटरमीडिएट है। अक्सर देखा जाता है कि यह टेस्ट हम लोग प्री एक्लेम्शिया, एक्लेम्शिया या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि हाइपरटेंशन जिन वीमेंस को रहता है, डायबिटीज़ जिन वीमेंस को रहता है, या जिनको कभी पुराना देखा गया है कि जिनकी फैमिली में कुछ जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी है, या फिर एज जो है वो 35 से 40 साल की उम्र है, या फिर एज जो है वो ज़्यादा हो गई है pregnancy के लिए, तो ऐसे कंडीशंस में हम यह टेस्ट एडवाइस किया करते हैं। अब यह टेस्ट जो है वो, वो एक नॉर्मल लैब में भी हो जाता है। इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती है। यह टेस्ट के लिए आपको एक सिरिंज ली जाती है और आपके बॉडी में से एक थोड़ा छोटा सा ब्लड सैंपल निकाल लिया जाता है। वह जो ब्लड सैंपल है उसको टेस्ट किया जाता है एक लैब में और आपको एक से दो दिन में वह रिपोर्ट मिल जाती है। जो रिपोर्ट जब आती है तब रिपोर्ट के अंदर तीन इंडिकेशन होते हैं। सबसे पहला इंडिकेशन, या तो वो हाई है, या वो लो है, या वो इंटरमीडिएट है। इसका मतलब समझिए, मान लो कोई भी पेशेंट है जिसका यह टेस्ट हुआ है और उसमें दिखा रहा है कि रिस्क जो है वो हाई है, इसका मतलब है कि उस पेशेंट को या उस पेशेंट के बच्चे को क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ हो सकती हैं। क्रोमोसोम्स एबनॉर्मेलिटी का मतलब क्या है? क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी का मतलब बहुत सिंपल है, जितने भी जीन्स हमारे मदर या फादर से हमारी बॉडी में आते हैं वो हमारे क्रोमोसोम्स में होते हैं। अब जो क्रोमोसोम्स है वो हमारी बॉडी में छियालीस, फोर्टी सिक्स होते हैं, या उसे हम बोल सकते हैं ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं। अगर इसमें या तो क्रोमोसोम कुछ बढ़ जाए या कम हो जाए तो बहुत बड़ी दिक्कत है। अगर हम देखते हैं क्रोमोसोम नंबर जैसे ट्राइजोमी ऑफ 18, 21 और 13, Down Syndrome, Edward's syndrome, हम यूजुअली देखते हैं कि इस टेस्ट के थ्रू हम यह जानते हैं कि, कि पेशेंट को कोई Down Syndrome तो नहीं है। Down Syndrome मतलब कि पेशेंट को कोई मेंटल रिटार्डेशन तो नहीं होगी। अक्सर देखा जाता है कि आजकल जो न्यूबॉर्न बच्चे हैं वो पैदा होते ही अजीब से रोते हैं या फिर वो रोते ही नहीं हैं, पता तब पता लगता है कि उसको कुछ मेंटल रिटार्डेशन है। तो यह टेस्ट पहले ही कर लिया जाता है ताकि हमको पहले ही पता लग जाए कि बच्चे को कुछ एबनॉर्मेलिटी तो नहीं होने वाली है। काफ़ी बार हम देखते हैं कि कुछ बच्चों में क्लेफ्ट पैलेट जैसी दिक्कत है, जैसे कि लिप पूरा अच्छे से ना बन पाना, हार्ट के डिफेक्ट्स हो जाना, हाइड्रोसेफेलस मतलब सर बहुत बड़ा रहना, इन सब चीज़ों की बहुत सारी दिक्कतें हम बच्चा पैदा होने के बाद देखते हैं। इसलिए इसलिए अच्छा यह है कि हम पहले ही इस टेस्ट को कर लें ताकि कुछ भी बर्थ एबनॉर्मेलिटी अगर होने वाली है बच्चे के अंदर तो हमें पहले ही पता लग जाए और हम पहले ही बच्चे को जो भी जो भी या तो इलाज है या फिर बच्चे को टर्मिनेट कराना है या जो भी है वो हम अपने गायनेक से पूछ के कर लें। कुछ बच्चों में यह जब हाई रिस्क है तो हमें अपनी गायनेक को दिखाना है। काफ़ी बार देखा जाता है कि रिस्क रिस्क जो है वो इंटरमीडिएट है। देखिए, इंटरमीडिएट रिस्क क्या होता है कि पेशेंट हो सकता है कि इस यह जो टेस्ट वो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है या हो सकता है कि ये टेस्ट नेगेटिव भी है। अगर ये टेस्ट पॉजिटिव या नेगेटिव के बीच में है, ठीक है, ऐसे समय में आपकी गायनेक कुछ और टेस्ट आपको करने को बोलेगी, जैसे Triple Marker Test जो कि सेकेंड ट्राइमेस्टर तक होता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही अगर पता लग जाता है कि कुछ जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी है तो बहुत जल्दी ही सेकेंड ट्राइमेस्टर तक उस पेशेंट को जाने ही नहीं दिया जाता, उस पेशेंट को Pregnancy टर्मिनेट करने के लिए ही बोल दिया जाता है, या फिर कुछ और टेस्ट कराने के बाद जब तक जब यह श्योर हो जाता है कि हाँ दिक्कत तो है, तो उस टाइम पे Pregnancy को टर्मिनेट करना ही सही माना जाता है। अगर आपको यह रिपोर्ट मिल गई है और आपको लग रहा है कि आपको जानना है कि यह सही है कि नहीं, तो आप अपने गायनेक से ज़रूर बात कीजिए और उनसे पूछिए कि यह टेस्ट जो है उसकी क्या रिपोर्ट है, और आप खुद भी देख के समझ सकते हैं। अगर यह लो है तो आप शांत हो जाइए, आपको कुछ नहीं है, सब सही चल रहा है, आप अच्छे से खाएं पिए, अच्छी हेल्थ रखें, अपना अपना आयरन लो ना होने दें और प्रॉपर डाइट रख के आप एकदम सही हो सकते हैं और आपकी Pregnancy बहुत अच्छे से चल सकती है।
देखिए, अब अंत में हमको यह जानने की ज़रूरत है कि यह टेस्ट कराना भी चाहिए कि नहीं कराना चाहिए, कि ये पैसा बर्बाद है, ये बहुत एक्सपेंसिव है, तो क्या करें। अगर देखिए, अगर आपको लग रहा है कि अगर आप हाई रिस्क हैं, मतलब कि आपको हाइपरटेंशन, आपको डायबिटीज़ या फिर आपकी उम्र बहुत ज़्यादा है और उसके उसमें आप pregnancy कंसीव कर रहे हैं, तो यह टेस्ट आप ज़रूर कराएं, क्योंकि अगर बच्चा पैदा होने के बाद कुछ एबनॉर्मेलिटी उसमें हो जाती है तो वह हमारे लिए ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। इससे बेटर है कि हम पहले ही यह टेस्ट करा लें और जान लें कि कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होने वाली है। अब इसके बारे में यह भी जानना ज़रूरी है ये कितना एक्सपेंसिव है, तो ये तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार तक में हो जाता है। अक्सर यह देखा जाता है कि हॉस्पिटल्स में हर जगह अवेलेबल होता है। ये अक्सर लैब्स में भी करा जाता है और नॉर्मल किसी भी प्राइवेट लैब में आपको यह करने को मिल जाता है। आप ये टेस्ट ज़रूर कराएं अगर आपकी गायनिक ने आपको बोला है। धन्यवाद।